Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. इस वीडियो में हम Flow Cytometry के बारे में पढ़ेंगे और Flow Cytometry का principal क्या है, इसके Applications क्या हैं और ये कैसे काम करता है, ये सारी की सारी चीज़ें जो है इस वीडियो में हम कवर कर लेंगे। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, नोट्स चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं और science workshop के नाम से Telegram चैनल है और इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहो तो मुझे Twitter पे भी फॉलो कर सकते हो, kusum Chaudhary के नाम से आपको प्रोफाइल मिल जाएगा और इसका जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये स्टार्ट करते हैं Flow Cytometry. और उससे पहले अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना भी मत भूलना ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, देखो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि Flow Cytometry को हम यूज़ कहाँ करते हैं, क्यों यूज़ करते हैं। ठीक है, तो हमारे पास में कोई भी मिक्सर ऑफ सेल्स है, ठीक है, कोई भी सेल्स का मिक्सर है और एग्जाम्पल के तौर पे हम यहाँ पे ले लेते हैं ब्लड। ब्लड के अंदर हमें पता है ब्लड के अंदर बहुत सारे टाइप की सेल्स होती हैं एंड डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सेल होती हैं, जैसे आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी हो गया, प्लेटलेट्स हो गया। ठीक है, तो इस तरह से डिफरेंट टाइप की सेल्स यहाँ पे ब्लड में प्रेजेंट है। तो ब्लड क्या है, मिक्सर ऑफ सेल्स है। तो इसलिए हम यहाँ पे एग्जांपल ले लिया कि मिक्सर ऑफ सेल्स ब्लड हो गया। ठीक है, समझने के लिए। एंड हम देखते हैं कि कोई भी सेल है उसका साइज क्या है। अगर हमें उसके साइज का पता करना है तो हम किसका यूज़ करेंगे, साइटोमेट्री यानी Flow Cytometry का यूज़ करेंगे कि कोई भी सेल स्मॉल है, मीडियम है, लार्ज है, हमें इसका पता चल जाता है। ठीक है, इसके अलावा अगर हमें सेल की कॉम्प्लेक्सिटी का पता करना है कि सेल कितनी कॉम्प्लेक्स है या फिर कितनी कम कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, तो या फिर ये हमें इस बीच पे भी पता चल सकता है कि उसमें कितने ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट है। तो ये सारा चीज़ पता करने के लिए भी हम किसका यूज़ करते हैं, Flow Cytometry का यूज़ करते हैं। साथ ही साथ अगर हमें सेल के फिनोटाइप के बारे में जानना है तो भी हम Flow Cytometry की हेल्प से हम इसके बारे में पता कर सकते हैं। फिनोटाइप का मतलब ये होता है कि आ, कोई भी फिजिकल अपीयरेंस है सेल का, जो फिजिकल अपीयरेंस हम बोल सकते हैं, ठीक है, जिसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं और जिसको हम प्रॉपरली देख सकते हैं, तो वो चीज़ें जो फिजिकल अपीयरेंस है जिसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं तो वो फिनोटाइप के अंदर आ जाते हैं। तो हम सेल के फिनोटाइप के बारे में भी पता कर सकते हैं। ठीक है, Then आते हैं इसके principal पे। फ्लो साइट्री Flow Cytometry का क्या principal है। देखो सबसे पहले हमारे पास में है मिक्सर ऑफ सेल, यानी हमारा सैंपल है हमारे पास में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आ, मशीन में हमें इसको क्या करना होता है, प्लेस करना होता है, लेकिन उससे पहले हम हमारे सैंपल को क्या करेंगे, प्रिपेयर करेंगे और उसके बाद में सैंपल को मशीन के अंदर प्लेस कर देंगे, ठीक है। Then जो मशीन है Flow Cytometry जो मशीन है उसके अंदर क्या होता है, एक तो फ्लो सेल होता है और उस फ्लो सेल के अंदर शीथ फ्लूइड भरा हुआ होता है और इस शीथ फ्लूइड के अंदर ही हमारा सैंपल रन करता है, ठीक है। इसको हम डायग्राम के हेल्प से और भी ज़्यादा क्लियरली देखेंगे और ये आपको नोट्स के फॉर्म में भी आपको हेल्प कर जाएगा। लाइक नोट्स इजी लैंग्वेज में आपको यहाँ पे मिल रहे हैं और ये जो पीडीएफ है वो आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी, तो आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं इस पीडीएफ के लिए। Then यहाँ पे जो हमारे पास में शीथ फ्लूइड है वो एक फोर्स जनरेट करता है और उस फोर्स जनरेट करने की वजह से जो हमारा सैंपल है, सॉरी सैंपल जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या करेगा, वन बाई वन करके मूव करेगा और सैंपल के अंदर हमारी सेल्स है, ठीक है, सेल्स है तो वन बाई वन करके डाउनवर्ड डायरेक्शन में यानी नीचे की साइड में हमारी सेल्स मूव करती हैं। Then क्या होगा, हमारे पास में एक लाइट सोर्स भी है, यानी कि एक लेज़र लाइट सोर्स है जो कि लेज़र लाइट को क्या करेगा, प्रोड्यूस करेगा। और हमारे पास में डिटेक्टर होता है इस फ्लो साइटोमीटर में और ये डिटेक्टर जो है स्कैटर की गई लाइट को क्या करेगा, डिटेक्ट करने का काम करेगा। यानी कि हम ये जो लाइट है, लेज़र लाइट है, ठीक है, ये सैंपल पे गिरेगी यानी सेल के ऊपर गिरेगी। सेल इसको क्या करेगा, आगे स्कैटर कर देगा। स्कैटर करेगा तो यहाँ पे डिटेक्टर लगा हुआ होगा और कितना स्कैटर करा है वो इस डिटेक्टर के द्वारा डिटेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास में गाइज ये जो सेल है इसके ऊपर जब लाइट पड़ेगी, ठीक है, तो क्या होगा, जब ये सेल है और इसके लाइट कांटेक्ट में आएगी तो ये क्या कर देगी, आगे लाइट को स्कैटर कर देगी। और हमारे पास में जो डिटेक्टर होते हैं, एक तो यहाँ फ्रंट में लगा हुआ होता है और कुछ साइड में डिटेक्टर भी लगे हुए होते हैं। जो लाइट फ्रंट में यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन में स्कैटर करती है सेल, उसको डिटेक्ट ये वाला डिटेक्ट कर लेगा और जो साइड में स्कैटर करेगी वो ये वाले डिटेक्टर जो है वो क्या कर लेंगे, डिटेक्ट कर लेंगे। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, दो टाइप का स्कैटरिंग होता है गाइज, ठीक है। एक तो होता है फॉरवर्ड स्कैटरिंग और दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है साइड स्कैटरिंग। फॉरवर्ड स्कैटरिंग में अभी हम देखते हैं डायग्राम में ताकि प्रॉपरली समझ में आए, ठीक है। ये थोड़ा मैंने बेसिक बताया कि हमारे पास में क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे है और वो कैसे कैसे काम करती है। अभी हम डायग्राम पे आते हैं, ठीक है।
देखो हमारे पास में क्या है, एक लेज़र लाइट का सोर्स है जिससे लेज़र लाइट प्रोड्यूस होगी। हमारे पास में ये फ्लो सेल है और इस सेल के अंदर क्या होता है, फ्लूइड भरा हुआ होता है जिसको हम सीथ फ्लूइड बोल रहे हैं। और ये जो फ्लूइड है ये हमारे सैंपल यहाँ के इसके अंदर रन कर रहे हैं और ये फ्लूइड जो है वो एक फोर्स जनरेट कर रहा है और उस फोर्स जनरेशन की वजह से ही हमारे जो सेल है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में यानी नीचे की साइड में क्या करेंगे, मूव करेंगे। और यहाँ पे इसका जो कॉर्नर है ये बहुत ज़्यादा थिन होता है और इस वजह से यहाँ से सिर्फ एक सेल जो है वो आगे पास हो पाएगी, ठीक है। तो वन बाई वन करके ही आगे सेल जाएगी। तो यहाँ पे हमारी जो सेल है, ठीक है, तो इस लेज़र सोर्स से लेज़र लाइट आ रही है, ये इसके ऊपर पड़ेगी। जैसे ही ये इसके कांटेक्ट में आएगी तो ये इसको क्या कर देगी, स्कैटर कर देगी। और स्कैटर कर रही है, अगर वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में कर रही है तो ये किसके बेस पे होता है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में कर रही है तो यहाँ पे जो डिटेक्टर है वो उसको डिटेक्ट कर लेगा, यानी यहाँ पे फॉरवर्ड स्कैटरिंग हो रही है। और ये किसके बेस पे होती है, सेल का जो साइज है, ठीक है, सेल का साइज क्या है उसके बेस पे ये स्कैटरिंग होती है। मान लो कोई स्मॉल सेल है तो ये आगे कम स्कैटर करेगी, लेस लाइट को क्या करेगी, स्कैटर करेगी। और मान लो कोई लार्ज सेल है या फिर कोई बिग सेल है, हम बोल सकते हैं लार्ज ही यूज़ करते हैं वैसे तो, तो वो ज़्यादा लाइट को स्कैटर करेगी आगे। और कितना लाइट को स्कैटर करा गया है वो ये वाला जो डिटेक्टर है वो डिटेक्ट करेगा। और ये जो है डिटेक्टर वो सिस्टम से अटैच है और सिस्टम को इन्फॉर्मेशन पहुंचा देगा। और सिस्टम के ऊपर हमें बाद में ग्राफ मिलता है और ग्राफ इस बेस पे मिलता है कि स्मॉल सेल ने जब कम स्कैटर करा लाइट को तो एक स्मॉल पीक मिलेगी, लार्ज सेल ने जब ज़्यादा स्कैटर करा लाइट को तो एक बिग पीक मिलेगी, ठीक है। ग्राफ को भी हम आगे समझेंगे प्रॉपरली, ठीक है। तो I hope forward scattering क्या होता है वो आपको समझ में आ गया होगा। आप यहाँ भी देख सकते हैं, आप यहाँ देखोगे तो ये एक स्मॉल सेल है, ठीक है, ये एक स्मॉल सेल है तो ये कम लाइट को आगे स्कैटर कर रही है, आप देख रहे हो। ये उससे थोड़ी सी बड़ी सेल है तो ये थोड़ी ज़्यादा लाइट को स्कैटर कर रही है। यहाँ आप देखोगे कि ये सबसे ज़्यादा बड़ी है तो इन दोनों के कंपैरिजन में ज़्यादा लाइट को आगे स्कैटर कर रही है। तो ये जो सामने, अ, सेम डायरेक्शन में आगे स्कैटर कर रही है लाइट, वो क्या होगा, साइज के बेसिस पे स्कैटरिंग होगी और इसको हम क्या बोलेंगे, फॉरवर्ड स्कैटरिंग बोलते हैं, ठीक है।
Then side scattering को आप यहाँ देख सकते हैं, ये हमारा सेल है और सेल की कॉम्प्लेक्सिटी के बेस पे ये होती है। ओके, सेल कितनी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है उसके बेस पे होगी। मान लो सेल कम कॉम्प्लेक्स है तो कम लाइट को स्कैटर करेगी, और अगर सेल ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है तो वो ज़्यादा लाइट को स्कैटर करेगी। और स्कैट, इसके अंदर सेल के अंदर कुछ ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। अगर सेल के अंदर ज़्यादा ग्रेन्यूल्स है मतलब वो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है तो वो ज़्यादा लाइट को स्कैटर करेगी, और अगर सेल के अंदर कम ग्रेन्यूल्स हैं तो वो क्या करेगी, कम लाइट को स्कैटर करेगी क्योंकि वो कम कॉम्प्लेक्स है। तो ये जो साइड में स्कैटरिंग हो रही है लाइट की, उसको हम बोल रहे हैं साइड स्कैटरिंग। और साइड में जो डिटेक्टर हैं, आप यहाँ देखो, साइड में ये वाले जो डिटेक्टर हैं ये इसको डिटेक्ट कर लेंगे और ये भी सिस्टम से अटैच है और सिस्टम के पास में इंफॉर्मेशन को पहुँचा देंगे कि कौन सी सेल ने कितना स्कैटरिंग करा है, ठीक है। तो साइड स्कैटरिंग जो है वो उससे क्या पता चलेगा कि सेल कितनी कॉम्प्लेक्स है, और जो फॉरवर्ड स्कैटरिंग है उससे क्या पता, पता चलेगा कि जो सेल है उसका साइज क्या है, ठीक है। समझ में आ गया फॉरवर्ड स्कैटरिंग और साइड स्कैटरिंग के बारे में, ये कैसे काम करता है। और आगे जो है वो मैंने नोट्स बना रखे हैं, वो तो हम अभी स्टडी करने वाले हैं ताकि और भी ज़्यादा अच्छे से आपको क्लियर हो जाए। तो नेक्स्ट गाइज हमारे पास में सिस्टम के ऊपर क्या होता है, ग्राफ आता है और वो ग्राफ होता है वोल्टेज और टाइम के बीच में। अगर ज़्यादा लाइट स्कैटर हुई है तो क्या होगा, वोल्टेज का ग्राफ भी हाई पीक पे होगा, और अगर कम लाइट स्कैटर हुई है, ठीक है, कम लाइट स्कैटर हुई है तो पीक भी छोटी होगी। ओके, यानी कि अगर हमारे पास में स्मॉल सेल है तो पीक क्या होगी, पीक भी बड़ी आएगी। अगर स्मॉल सॉरी स्मॉल सेल है तो पीक भी स्मॉल आएगी, और अगर हमारे पास में लार्ज सेल है तो जो पीक है वो भी लार्ज आएगी, ठीक है, हाई पीक होगी ये वाली। आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारे पास में ये वाला ग्राफ है और ये अगर यहाँ पे ये हाई पीक है, इसका मतलब क्या हुआ, ये वाली स्टार्टिंग वाली जो सेल्स हैं उनका साइज बड़ा है, और ये वाला जो ग्राफ है, लाइक सॉरी, इसे इसी ग्राफ के अंदर ये वाला जो पीक है, इससे हमें ये पता चलेगा कि जो बाद वाली सेल्स हैं उनका क्या है, साइज छोटा है। ओके, तो इस तरह से पीक की हेल्प से हमें पता चल जाता है कि उसमें कितनी सेल जो है वो स्मॉल है, कितनी सेल जो है वो लार्ज साइज की है, ठीक है। Then जो साइड स्कैटर और फॉरवर्ड स्कैटर दोनों का ग्राफ हमें यहाँ पे मिलता है।
एक तो है साइड स्कैटर का, जिसके अंदर हमारे पास में होगा सेल काउंट कि कितनी सेल हैं और वो कितनी ज़्यादा फॉरवर्ड स्कैटर हुई है, अगर फॉरवर्ड की बात करें तो। तो अगर हमारे पास में ये मान लो कि ये वाली पीक मिल रही है, ठीक है, इस तरह से, तो ये सेल काउंट है, यानी इतनी ये ज़्यादा सेल है, तो यहाँ पे क्या होगा फॉरवर्ड स्कैटरिंग, तो फॉरवर्ड स्कैटरिंग कम हुई है इतनी सेल्स की, मतलब बहुत ज़्यादा सेल्स ऐसी हैं जो कि क्या है स्मॉल है, अगर यहाँ पे है तो स्मॉल है, और यहाँ पे आप देख रहे हैं इनकी जो फॉरवर्ड स्कैटरिंग है वो ज़्यादा हो रही है और इनका सेल काउंट जो है वो कम है, मतलब कम सेल ऐसी हैं जो कि लार्ज है। ठीक है, समझ में आ गया होगा, क्योंकि काउंट, काउंट कर रहे हैं हम, ये वाला इधर ऊपर जा रहा है और यहाँ पे ये वाला हाई होगा कि यहाँ पीक पे होगा वो हाई होगा ना, फॉरवर्ड में तो यहाँ से बढ़ रहा है, काउंट में यहाँ से ऊपर वाला जो है वो पोर्शन बढ़ रहा है, तो काउंट में तो ज़्यादा सेल यहाँ पे है और ये वाली क्या है फॉरवर्ड है, मतलब कम है, तो ये वाली स्मॉल है और यहाँ पे जो सेल्स होंगी वो लार्ज है, बट ये काउंट में कम है, यानी कम नंबर में सेल प्रेजेंट है उस सैंपल के अंदर। ठीक है, तो इसी तरह से एक फाइनल ग्राफ मिलेगा हमें जो कि फॉरवर्ड स्कैटरिंग और साइड स्कैटरिंग दोनों का मिक्स होगा, यानी कितनी सेल जो है वो स्मॉल है, कितनी सेल जो है वो कॉम्प्लेक्स है। ठीक है, दोनों का ग्राफ मिलेगा। तो आप यहाँ देख रहे हैं साइड स्कैटर में आप देख रहे हैं कि ये यहाँ पे जो स्कैटरिंग हुई है वो कम है। यहाँ पे आप देखोगे तो ये, ये ग्राफ यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो ये वाला पोर्शन में जो है वो कम स्कैट, साइड स्कैटर हुआ है, तो मतलब कम कॉम्प्लेक्स हमारा सेल है। और इस वाले पोर्शन में यहाँ लास्ट में जाओगे तो क्या होगा, साइड स्कैटरिंग ज़्यादा हुई है और ये वाले सेल ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होंगे, इसमें ज़्यादा ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट होंगे। और इसी तरह से अगर हम फॉरवर्ड स्कैटर के बारे में देखें तो फॉरवर्ड स्कैटर में क्या होगा कि ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, ये वाला जो पोर्शन है उसमें क्या होगा, स्मॉल सेल होंगी और जैसे ही आगे आगे बढ़ेंगे तो बिग सेल होंगी या फिर लार्ज सेल हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे ग्रीन वाले सेल है, रेड वाले सेल है और ब्लू वाले सेल है। तो ग्रीन वाले सेल क्या है, स्मॉल है और कम कॉम्प्लेक्स है। उसके बाद में रेड वाले सेल उससे थोड़े से बड़े हैं, यानी ग्रीन वाले सेल के कंपैरिजन में लार्ज है और थोड़े ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हैं। उसके बाद में जो ब्लू वाले सेल हैं वो इन दोनों सेल से क्या है, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है और ज़्यादा लार्ज है। ठीक है, तो इस तरह से हमें पता चल जाता है कि कौन से टाइप के सेल लार्ज, स्मॉल, यानी उनका साइज क्या है, उनकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या है। ठीक है, तो इस तरह से हम Flow Cytometry की हेल्प से सेल की साइज के बारे में, उसकी कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में पता कर सकते हैं। ठीक है, तो I hope समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे ये जो ब्लड सेल का अगर हमने एग्जाम्पल लिया था तो ये है लिम्फोसाइट, मोनोसाइट और न्यूट्रोफिल्स के बारे में, और साइड स्कैटरिंग और, अ, फॉरवर्ड स्कैटरिंग के बारे में यहाँ पे सेम वही ग्राफ में जो हमने पीछे देखा था उसी तरह से मेंशन कर रखा है कि ये वाले जो सेल हैं इनमें फॉरवर्ड स्कैटरिंग भी कम है, साइड स्कैटरिंग भी कम है। ये वाले सेल में साइड स्कैटरिंग इससे थोड़ी ज़्यादा है और इसमें भी फॉरवर्ड स्कैटरिंग ज़्यादा है। यानी ये वाले जो सेल हैं वो स्मॉल हैं और कम कॉम्प्लेक्स हैं, ये वाले सेल थोड़े से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हैं और थोड़े से ज़्यादा लार्ज हैं। ये वाले सेल जो है वो सबसे ज़्यादा लार्ज है और सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। ठीक है, देखो हमने दोनों स्कैटरिंग देखी, forward scattering and side scattering. तो हमने दोनों के नोट्स यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं अलग-अलग से कि दोनों में होता क्या है। फॉरवर्ड स्कैटरिंग में क्या होता है, साइज ऑफ सेल्स का हमें पता चल जाता है। स्मॉल साइज की अगर सेल होती है तो वो, ये हम नोट्स में पढ़ते हैं चलो, कि ये जो बेस है किसके ऊपर, साइज ऑफ सेल के ऊपर। Then the direction in which the light was released reaches the light detector in the same direction. हमने देखा कि लाइट सेम डायरेक्शन में आगे स्कैटर हो रही है और यहाँ पे डिटेक्टर जो है वो उसको डिटेक्ट करेगा। तो यही इसमें बोल रहा है कि लाइट जो है वो सेम आगे, अ, सेम डायरेक्शन में आगे क्या हो जा रही है, स्कैटर हो जा रही है। यहाँ पे जो स्मॉल साइज है वो कम लाइट को स्कैटर करेंगे। Then जो लार्ज साइज के सेल हैं वो ज़्यादा लाइट को स्कैटर करेंगे। Then it reach, reaches the detector and the detector, uh, detects it and send it to the system and a graph is received on the system. उसके बाद में ये जो लाइट स्कैटर हुई है वो डिटेक्टर तक पहुंचती है, डिटेक्टर उसको डिटेक्ट करता है और सिस्टम के पास में उस इंफॉर्मेशन को पहुंचाता है। Then system के ऊपर एक ग्राफ बन के आता है और उस ग्राफ से हमें पता चल जाता है कि सेल का साइज क्या है, वो स्मॉल है या फिर वो लार्ज है। The cell which are small in size, यानी कि जो स्मॉल साइज की सेल है उससे क्या होगा, स्मॉल पीक बनेगी। जहाँ पे हमें स्मॉल पीक दिख रही है ग्राफ में, मतलब वहाँ पे स्मॉल साइज के सेल हैं, ठीक है। और जहाँ पे हमें बिग पीक या फिर लार्ज पीक दिख रही है तो यानी वहाँ पे लार्जर सेल है, लार्ज साइज के सेल है वहाँ पे, ठीक है। मतलब ये हुआ स्मॉल साइज के सेल स्मॉल पीक देंगे और लार्ज साइज के सेल बिग पीक देंगे।
Graph cell counter versus forward scattering is obtained. हमने देखा कि एक साइड में तो सेल काउंट होता है, यहाँ पे देख लेते हैं क्या हो रहा है रे। एक साइड में क्या होता है, एक साइड में सेल काउंटर होता है यानी कितनी सेल है वो पता चल जाता है, और एक साइड में फॉरवर्ड स्कैटरिंग होता है यानी कितनी फॉरवर्ड स्कैटरिंग हो रही है, कितनी लाइट आगे स्कैटर हुई है उसका पता चल जाता है। Then हम आते हैं साइड स्कैटरिंग के ऊपर। साइड स्कैटरिंग में क्या होगा, किससे हमें ये पता चलता है कि सेल की कॉम्प्लेक्सिटी क्या है। ठीक है, the more complex cell the more light it scattered to the side, यानी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स अगर सेल है तो वो अपने साइड में ज़्यादा लाइट को स्कैटर करेगी। Then next क्या है, as a cell has too many number of granules it will scatter too much light to the side, यानी जिस सेल के पास में ज़्यादा ग्रैन्यूल्स हैं वो ज़्यादा लाइट को साइड में स्कैटर करती है, और जिस सेल के पास में लेस नंबर ऑफ ग्रैन्यूल्स है यानी कम ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट है यानी वो कम कॉम्प्लेक्स है तो वो लेस लाइट यानी कम लाइट को क्या करेगी, स्कैटर करेगी साइड डायरेक्शन में। So from here the detector present on the side detects this information, यानी साइड में जो डिटेक्टर प्रेजेंट होते हैं हमारे पास में वो इसको स्कैटर हुई लाइट को डिटेक्ट कर लेंगे and send it to the system, और इंफॉर्मेशन जो है वो यानी कितनी लाइट स्कैटर की गई है वो हमारे सिस्टम तक पहुंचा देंगे, और सिस्टम के ऊपर हमें क्या मिल जाएगा, ग्राफ मिल जाएगा। अगर कोई सिंपल सेल है यानी लेस ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट है तो वो एक स्मॉल पीक देगी। ठीक है, अगर हमारे पास में कॉम्प्लेक्स सेल है यानी उसके अंदर मोर ग्रेन्यूल्स हैं तो वो एक लार्ज पीक देती है। ठीक है, तो ग्राफ में पीक के अकॉर्डिंग हमें पता चल जाता है कि कितनी सेल जो है वो सिंपल सेल है, कितनी सेल जो है वो कॉम्प्लेक्स सेल है। Second graph is obtained of cell count and side scattering, और यहाँ पे भी हमारे पास में एक ग्राफ आता है जो कि यहाँ पे तो सेल काउंट शो करेगा कि कितनी सेल हैं, और यहाँ पे हमें शो करेगा साइड स्कैटरिंग कितनी हुई है। ठीक है, और इस ग्राफ से हमें पता चल जाएगा कि कितनी सेल जो है वो कॉम्प्लेक्स है, कितनी सेल स्मॉल है, सॉरी सिंपल है।
सो गाइज एक बार समराइज करते हैं हम इसको, ठीक है। हम पढ़ रहे हैं Flow Cytometry के बारे में, हमने पढ़ा Flow Cytometry, ठीक है। यार ये टॉपिक है ना, कई लोग आठ दस मिनट में करा देते हैं, लेकिन मेरे को एक्सप्लेन करे बिना जचता नहीं है, तो उसमें आधा घंटा तो लग ही जाता है, क्योंकि एक टॉपिक अगर क्लास में कराओ तो इतना टाइम तो लगता है, अगर ठीक से एक्सप्लेन करके उसको समझो। और साथ में मैं तो नोट्स भी आपको दे रही हूँ और वो सेम सारे के सारे नोट्स जो वो एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है। तो फ्लो, Flow Cytometry में क्या होता है, हम पता कर सकते हैं कि सेल का साइज क्या है, सेल का कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, ठीक है, और सेल का फीनोटाइप क्या है। इन सारी चीज़ों का हमें Flow Cytometry से पता चल जाता है। और ये सब पता करने के लिए ही हम किसका यूज़ करते हैं, Flow Cytometry का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर हमारे पास में एक सैंपल होता है, सैंपल में मिक्सर ऑफ सेल्स होती हैं, यानी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सेल्स उसके अंदर प्रेजेंट होती हैं हमारे सैंपल के अंदर। एग्जाम्पल के लिए हम ले सकते हैं ब्लड, और ब्लड के अंदर डिफरेंट टाइप की सेल्स प्रेजेंट हैं, जैसे कि आरबीसी हो गया, डब्ल्यूबीसी हो गया, प्लेटलेट्स हो गया, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप की सेल्स इसके अंदर प्रेजेंट हैं। और उसके बाद में हमारे पास में एक मशीन होती है, यानी जिसको हम फ्लो साइटोमीटर बोलते हैं, और उसके अंदर क्या होता है, एक तो होती है लेज़र लाइट, लेज़र सोर्स होता है जिससे लेज़र लाइट निकलती है, और एक होता है फ्लो सेल। इस फ्लो सेल के अंदर हमारा एक फ्लूइड भरा हुआ होता है जिसको हम बोलते हैं सीथ फ्लूइड। ओके, अब इस सीथ फ्लूइड के अंदर ही हमारा जो सैंपल है वो रन करता है, और ये जो सीथ फ्लूइड है वो सैंपल के ऊपर क्या करेगा, एक फोर्स जनरेट करेगा, और इस फोर्स जनरेशन की वजह से सैंपल जो है वो क्या करेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा, यानी नीचे की साइड में जो है वो मूव करता है, ठीक है, नीचे की साइड में मूव करता है। और जो फ्लो सेल का जो कॉर्नर होता है, जो एंड होता है, वो इतना थिन होता है लास्ट में कि उससे सिर्फ एक सेल ही आगे पास हो पाएगी। ओके, उससे क्या होगा, सिर्फ एक सेल पास हो पाएगी। आगे की प्रोसेस देखते हैं कि नीचे हमारे पास में एक सेल आ गई, जब यहाँ से लेज़र सोर्स जो है वो लेज़र लाइट को प्रोड्यूस करेगा तो ये इसके कांटेक्ट में आएगी, ये लेज़र लाइट, और ये जैसे ही कांटेक्ट में आई हमारी सेल के, तो इसने इसको स्कैटर कर दिया, जिस डायरेक्शन में लाइट आई थी उसी डायरेक्शन में आगे की साइड में स्कैटर कर दिया। और यहाँ पे एक डिटेक्टर लगा हुआ था और इस डिटेक्टर ने इसको डिटेक्ट करा कि कितनी लाइट स्कैटर हुई है। और इसको हम बोलते हैं, ये जब सामने की डायरेक्शन में स्कैटर हुई है तो इसको हम फॉरवर्ड स्कैटरिंग बोलते हैं, ठीक है। देन ये फॉरवर्ड स्कैटरिंग सेल की साइज के बेस पे होती है। अगर साइज स्मॉल है सेल का, अगर स्मॉल साइज की सेल है तो क्या होगा, लेस स्कैटर करेगी लाइट को। अगर लार्ज साइज, साइज की सेल है तो वो ज़्यादा स्कैटर करेगी लाइट को, ठीक है। देन दूसरी होती है लेज़र लाइट आती है और सेल कितनी कॉम्प्लेक्स है उसकी कॉम्प्लेक्सिटी पे डिपेंड करती है, जिसको हम साइड स्कैटरिंग बोलते हैं। साइड स्कैटरिंग में क्या होगा कि ये जो सेल है ये लाइट को साइड में स्कैटर करेगी, ठीक है, डिफरेंट साइड में इस तरह से स्कैटर करेगी। और ये सेल कितनी कॉम्प्लेक्स है इसके बेस पे होता है। अगर सेल ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है तो ये ज़्यादा लाइट को स्कैटर करेगी, अगर सेल कम कॉम्प्लेक्स है तो ये कम लाइट को स्कैटर करेगी। देन हमारे पास में सिस्टम के ऊपर ग्राफ मिल जाता है और इस ग्राफ की हेल्प से हमें पता चल जाता है कोई भी सेल कितनी स्मॉल है या फिर लार्ज है या फिर कितनी सिंपल है या फिर कॉम्प्लेक्स है। तो इस तरह से Flow Cytometry जो है वो वर्क करता है। आई होप सबको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट बचता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और thanks for watching this video. अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना और शेयर कर देना, और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, thank you so much.